जय माँ काली, नमस्कार, कैसे हो सभी? हर हर महादेव। आशा करती हूँ सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। आज का जो विषय है वो है दीपक में फूल बनना। जो हम मंदिर में पूजा पाठ करते हैं, जो जोत बत्ती करते हैं, उसमें एक फूल बनता है, उसी के बारे का आज जो है टॉपिक है। क्योंकि इस बारे में आजकल बच्चे मुझसे बहुत जो है लाइव में भी पूछ रहे हैं कमेंट द्वारा भी पूछ रहे हैं, बहुत से बच्चे इस बात के ऊपर प्रश्न कर रहे हैं कि दीपक में फूल बनता है, इसका क्या कारण है, हमारे दीपक में एक अजीब सा शेप ले लेती है जोत। कुछ लोगों को तो ये भी नहीं मालूम है कि जोत जो ऊपर अजीब सा जो फूल बन जाता है, तो उसको बहुत से बच्चे मुझे कमेंट में पूछ रहे हैं कि दीदी हमारी जो हम दीपक जलाते हैं उसकी जो जोत है वो ऊपर एक जोत जलते जलते उसमें एक अजीब से सेफ बन जाती है, उसका क्या कारण है? तो उसी के बारे में मैं आज यहाँ आपको समझाऊँगी कि वो जो दीपक की जो बाती है उसके अंदर जो अजीब सी शेप बन जाती है वो क्या होता है, उसका क्या कारण होता है, क्यों वो बनती है, क्या कारण है, है ना। और बहुत से लोग पूछते हैं कि क्या हमारी पूजा पाठ माँ भगवती या फिर जो भी उनके इष्ट हैं वो स्वीकार कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, तो उसी के बारे में बताऊँगी मैं यहाँ पर आपको। तो अगर पहली बार मेरे चैनल को पे ये वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। क्योंकि आप लोग देखिए वीडियो तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब बिल्कुल भी नहीं करते और बिल्कुल लाइक तो बिल्कुल भी नहीं करते, क्योंकि वीडियो पर जितनी वॉचिंग होती है उतने तो व्यूअर्स होते हैं, सॉरी, तो लेकिन उतने लाइक नहीं होते। तो आप लोग लाइक जरूर कर दिया करें, ठीक है, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही बड़ा मोटिवेशन मिलता है, जिससे मैं और अधिक और अधिक श्रद्धा से, कहते हैं ना भक्ति भाव से, जैसे कहते हैं कि अगर कोई बच्चा पास होकर के आता है तो उसको अगर पीठ पर दो थपकी लगा दी जाए ना तो वो आगे और अच्छा करने की कोशिश करता है। तो उसी प्रकार से आपका ये लाइक मेरे लिए वही चीज का कार्य करता है। तो आप लोग लाइक जरूर करा करें, क्योंकि आप लाइक तो बिल्कुल भी नहीं करते हैं। तो शुरू करते हैं हम आज का वीडियो, क्योंकि आप लोग कह रहे होंगे कि अपने लिए कर रही है और हमारा तो पता ही नहीं रही है क्या होता है क्या नहीं। तो शुरू करते हैं वीडियो को, लेकिन सब्सक्राइब जरूर करना। हाँ, देखिए दीपक में जो फूल बनता है, जैसे कोई सरसों के तेल का दीपक जला रहा है, कोई तिल के तेल का जला रहा है, कोई चमेली का जला रहा है, या फिर कोई घी का दीपक जला रहा है। आप अपने इष्ट देवी देवताओं के सामने जिस भी तेज का जो है दीपक जलाते हैं, तो एक बाती जो हम उसके अंदर बनाते हैं, तो कई प्रकार से तो बहुतों के साथ क्या होता है कि लोग कहते हैं कि हम दीपक जो जलाते हैं वो बिल्कुल जलता ही नहीं है, थोड़ी देर जला और बुझ गया, या बहुत जल्दी से हमारे जो दीपक का घी है वो खत्म हो जाता है। कितना ही घी डालो बहुत जल्दी बाती जो है घी पी जाती है, खत्म कर देती है और ज्यादा देर हमारा दीपक चल ही नहीं पाता है। या फिर हमारी बाती जो है थोड़ी बहुत जलती है और बुझ जाती है, थोड़ी बहुत जलती है और बुझ जाती है, ऐसा होता है। और बहुत से लोग क्या कहते हैं कि हमने दीपक जलाया और कुछ ही पल में वहां पर एक एक फूल की आकृति बन जाती है। कुछ लोग कहते हैं एक सेफ बन जाती है बाती में। तो यानी कि मैं उन लोगों को ये बता, जिनको नहीं मालूम ये शेफ क्या होती है, तो उनको मैं ये बताना चाहूंगी कि वो शेफ नहीं होती है, वो एक फूल होता है। वो अलग अलग प्रकार के फूल बनते हैं। किसी के में पांच पंखुड़ी का, किसी का दो पंखुड़ी का, किसी का एक पंखुड़ी का ही फूल बन जाता है, लेकिन फूल बनता है। किसी के में क्या होता है कि फूल के ऊपर फूल बन जाता है, बहुत भारी एक फूल बन जाता है, तो वो फूल होता है। उसका कारण क्या होता है?
उसका कारण ये है कि जो आप पूजा पाठ कर रहे हैं, जो आप अपने घर में दीपक जला रहे हैं, वो उन स्वीकार हो रहा है, आपकी पूजा पाठ आपके देवता तक पहुँच रही है। और सबसे महत्वपूर्ण बात तो ये कि आपके घर में जो मंदिर में जो प्रतिमाएँ रखी हैं देवी देवताओं की, चाहे वो किसी भी देवी देवता की, वो जागृत प्रतिमाएँ हैं, उनके अंदर उनका वास है, उनके अंदर उसकी ऊर्जा है। अब वास का मतलब ये तो नहीं है कि देवी देवता उसके अंदर आकर के बैठ गए, लेकिन हाँ ये है कि उसके अंदर उनका निवास होता है है ना। एक पल होता है वो उनके अंदर उनकी कृपा होती है, उनकी ऊर्जा होती है उस तस्वीर में, वो ऊर्जित होती है, जैसे जिसको कहते हैं प्राण प्रतिष्ठित, तो वो वैसी ही प्रतिमाएँ होती हैं, उनके अंदर ताकत है, बल है। तो इसीलिए वो आप जो दीपक जला रहे हैं वो स्वीकार हो रहा है, वो पूजा पाठ आपके इष्ट देव के पास समर्पित हो रही है, है ना। और वही बात करते हैं बहुत से लोग कि हम जो दीपक जलाते हैं तो वो दीपक हमारा जलता है और एकदम ना कहते हैं फक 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 करते हुए जो पूरा एकदम से बाती जल जाती है, खत्म हो जाता है, घी खत्म हो जाता है, बहुत ही जल्दी घी खत्म हो जाता है। दीपक में हम कितना ही घी भर दें, वो हमारा घी जो है दस मिनट पंद्रह मिनट या आधा घंटा तब होता है, पूरा घी जो है समाप्त हो जाता है, एकदम पूरा दीपक खाली हो जाता है, है ना। तो उस वो क्या कारण है? क्या वो देवी देवता के पी रहे हैं घी या देवी देवता स्वीकार नहीं? वो परिस्थिति वो है कि अगर ऐसा किसी के साथ में हो रहा है तो समझिए आपके घर में कोई नेगेटिव शक्ति है। आपके घर में जो पूजा पाठ आप कर रहे हैं वो देवी देवता स्वीकार नहीं कर रहे हैं, वो कोई नेगेटिव ऊर्जा खा रही है। वो भोग जो आप दे रहे हैं देवी देवताओं को, दीपक जलाने का मतलब क्या, वो हम भोग स्वीकार करें, वो हमारा ये पूजा स्वीकार करें, तो वो पूजा देवी देवताओं को नहीं, वो किसी राक्षस के समर्पित में जा रही है। कोई राक्षस उसकी ऊर्जा ले रहा है, वो दीपक की ऊर्जा जो है कोई किसी राक्षस के थ्रू राक्षस के पास में जा रही है, आपके पास उसका कोई फल नहीं जा रहा, आपकी आराधना आपके इष्ट भगवान तक नहीं पहुँच रही है, वो कोई राक्षस लेकर के जा रहा है। अगर दीपक पूरी तरीके से एकदम फक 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 करके जल जाए, घी जल्दी से खत्म हो जाए, लहलहा रही है जोत, अगर जोत लहलहा रही है तो समझिए कि वो तो वहाँ तो कुछ परसेंट जो है आपकी ऊर्जा है, कुछ परसेंट ऊर्जा है, कुछ नेगेटिव ऊर्जा है जो आपस में टक्कर खा रही है, लड़ रही है, है ना, आपके ऊपर जो मुसीबतें हैं वो कट रही हैं। लेकिन वहीं अगर जो दीपक जल करके तुरंत 10-15 मिनट में घी पूरा खत्म हो जाए, बाती आपकी ना फूल बन रहा है ना कुछ बन रहा है, काला काला धुआँ फेंक रही है, हद से ज्यादा काला धुआँ अगर आपका दीपक दे रहा है तो समझ लीजिए वो जो आपकी भेंट है, जो आप पूजा कर रहे हैं, वो कोई नेगेटिव शक्ति ग्रहण कर रही है, ना कि कोई देवी देवता। किसी देवी देवता के पास नहीं जा रही। और आपके घर में किसी नेगेटिव ऊर्जा का प्रवेश है, ना कि कोई देवी देवता, ना कोई सकारात्मक ऊर्जा, नकारात्मक एनर्जी आपके घर में है और वो आपकी पूजा स्वीकार कर रही है। बहुत आसान तरीका है जानने का कि आपके घर में कोई नेगेटिव शक्ति है या पॉजिटिव शक्ति है। आप जो पूजा कर रहे हैं क्या वो स्वीकार हो रही है या नहीं स्वीकार हो रही है, क्योंकि इसके बारे में बहुत से बच्चे मुझे कमेंट कर चुके हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना यहाँ पर आपको वीडियो के माध्यम से बता दूँ।
तो इसी प्रकार से आप जान सकते हैं कि जो आप पूजा पाठ कर रहे हैं वो कहाँ जा रही है, कौन स्वीकार कर रहा है, क्या है आपके घर में, सकारात्मक या नकारात्मक। बहुत सा आसान सा टॉपिक मैंने बताया है, इससे आप आसानी से समझ सकते हैं। अगर आपको समझ में आया है, कुछ लोगों के साथ ऐसा हो भी रहा है तो आप सतर्क हो जाइए। अगर ऐसा हो रहा है तो उसका कार्ड भी यहाँ पर बता देती हूँ। उसका कार्ड ये है कि डेली उसी तेल में आप दो लौंग डाल करके तब दीपक को जलाइए, फिर देखिए कि दीपक का जो घी है वो कितनी जल्दी से जा रहा है या नहीं जा रहा है या खत्म हो रहा है। तो इतना ही, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और अगर वीडियो अच्छा लगे, कुछ जानकारी मिली है तो लाइक ज़रूर कर देना और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो मिलती हूँ आपसे ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय माँ काली, हर हर महादेव।